क्वेश्चन नंबर देखिए, पहला नंबर आपसे पूछा गया है, सही विकल्प का चयन करें। यहाँ पर देखिए पहला पॉइंट आपसे पूछा गया है, यहाँ पर सही विकल्प का चयन करें। ग्राम सभा के सदस्यों की आयु जो है इक्कीस वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पर लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश में पंचायतों में सीटों का चक्रीय आरक्षण फिर शुरू हो गया। खंड विकास अधिकारी ग्राम पंचायत के सचिव रूप में कार्य करते हैं, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर देखिए जवाब देना है क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पहले नंबर का करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा बी नंबर, है ना। सही विकल्प है उत्तर प्रदेश में पंचायतों में जो सीटों का चक्रीय आरक्षण फिर से शुरू हो गया है, यहाँ पे राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ पॉइंट है आपके। उत्तर प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली है, अर्थात जिला पंचायत क्षेत्र और ग्राम पंचायत है। ग्राम सभा के सदस्यों की जो आयु है 18 वर्ष से अधिक है। खंड विकास अधिकारी क्षेत्र पंचायत सचिव के रूप में कार्य करते हैं। उत्तर प्रदेश में पंचायत सीटों पर महिलाओं को 33% आरक्षण आपका दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आपको बताना निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और गलत विकल्प का चयन करें। यहां पर देखिए आपको बताना है गलत विकल्प का देखिए चयन करना है। राइट आंसर बताइए यहाँ पर क्या होगा। हाँ, राधे राधे कृष्णा, सभी को जय हिंद, सभी को वंदे मातरम। यहाँ पर देखिए जवाब देना है सेकंड नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर जो विकल्प आपका होगा नगर निगम का जो बजट है जिला अधिकारी द्वारा तैयार किया जाता है, यही विकल्प आपका गलत है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या होगा, सी नंबर होगा। देखिए नगर निगम का जो आपका बजट है वो नगर आयुक्त के द्वारा आपका तैयार किया जाता है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बिल्कुल सही था, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी होगा। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। यहाँ पर देखिए गलत विकल्प का चयन करना है, बताइए राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर तीन का। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है पॉइंट नंबर देखिए सेकंड बी नंबर लिखा हुआ है क्षेत्र पंचायत का जो अध्यक्ष है ग्राम पंचायत के द्वारा चुना जाता है, जो कि गलत है। यहाँ पर क्षेत्र पंचायत का जो अध्यक्ष है क्षेत्र पंचायत के सदस्यों के द्वारा चुना जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर आपको बी नंबर लगाना होगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, पंचायती राज व्यवस्था शुरू करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पर चार नंबर का जवाब देना है, पंचायती राज व्यवस्था शुरू करने का मुख्य उद्देश्य क्या था, तो इसका उद्देश्य क्या क्या था, यहाँ पर देखिए आंसर देना क्या होगा। हाँ, यहाँ पर आपका आंसर होगा ग्राम स्तर पर सत्ता का विकेंद्रीकरण। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। ऑप्शन नंबर सी, जिनका भी जवाब आ रहा है बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर सी होगा। यहाँ पर देख सकते हैं यह संशोधन का मुख्य उद्देश्य जो था ग्राम स्तर पर सत्ता का विकेंद्रीकरण करना था, जो महात्मा गांधी की दृष्टि थी। अगला प्रश्न बताइए, लिखित कथनों पर विचार करें और गलत विकल्प का चयन करें। यहाँ पर देखिए गलत विकल्प का आपको बताना है कौन सा आंसर होगा। लिखा हुआ है जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव जिला पंचायत के सदस्यों द्वारा किया जाता है, सही है। जिला पंचायत के सचिव जिलाधिकारी होते हैं, गलत दिया गया। जिला पंचायत के सचिव होते हैं, ये जिलाधिकारी नहीं होते, ये ये आपके मुख्य विकास अधिकारी या आप या पंचायती राज अधिकारी होते हैं, इसलिए आंसर जो आपका होगा विकल्प नंबर यहाँ पे आपका बी नंबर आपका जो है यहाँ पर गलत दिया गया है, बाकी तो सब सही है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी होगा, जिला पंचायत के सचिव हैं मुख्य विकास अधिकारी या पंचायती राज अधिकारी आपके होते हैं। चलिए अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से किस समिति ने उत्तर प्रदेश में पंचायतों को शक्तियों के हस्तांतरण की सिफारिश की?
देखिए छह नंबर का जवाब देना, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो ये जो समिति है आपकी उत्तर प्रदेश में पूछा गया, ध्यान दीजिएगा। तो आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? भोलानाथ तिवारी समिति होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं बलवंत राय मेहता की समिति भारत सरकार के द्वारा 16 जनवरी 1957 को सामुदायिक विकास कार्यक्रम और राष्ट्रीय विस्तार सेवा के संचालन की जाँच करने और सुधारों की सिफारिश करने लिए की। इसलिए आंसर जो आपको लगाना पड़ेगा यहाँ पर भोलानाथ तिवारी समिति उत्तर प्रदेश में आपसे पूछा गया था। उत्तर प्रदेश की पंचायती राज व्यवस्था के संदर्भ में गलत विकल्प का देखिए यहाँ पर चयन करना है, कौन सा गलत विकल्प है? तो यहाँ पर अगर हम गलत विकल्प की बात करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर सी लिखा हुआ है पंचायत क्षेत्र में संपत्ति का जो रख रखाव जो है ये लिखा हुआ है जिला पंचायत के द्वारा होता है। तो जिला पंचायत नहीं, यहाँ पर देखिए देखा जाए तो जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत है ना, ग्राम पंचायत सामूहिक रूप से होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या होगा, विकल्प नंबर आपका जो सही होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर आपका गलत दिया गया था। अगला प्रश्न बताइए, यूपी विधान परिषद की पहली बैठक उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को हुई थी, जिसमें यहाँ पर लिखा है क्रमशः विधान परिषद के उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया था। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर आठ नंबर का जवाब देना है, यहाँ पे विकल्प बताइए आंसर यहाँ पर क्या क्या सही होगा। तो आठ नंबर का बी बिल्कुल सही है, आठ नंबर का बी जिनका भी जवाब आ रहा है बेगम एजाज रसूल, है ना, बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर बी होगा। हाँ बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्नीस सौ पैंतीस की भारत सरकार अधिनियम में उत्तर प्रदेश विधान परिषद अस्तित्व में आई और विधान परिषद की पहली बैठक जो है आपकी उनतीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को हुई थी। पहले साठ सदस्य थे, फिर बाद में बहत्तर कर दिए गए। इस समय वर्तमान में सौ सदस्य हैं विधान परिषद में। और यहाँ पर विधान परिषद में अगर हम बात करेंगे तो दस सदस्य जो है उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, अड़तीस आपके विधानसभा के द्वारा, छत्तीस आपके स्थानीय निकायों के द्वारा, आठ सदस्य शिक्षकों द्वारा और आठ सदस्य आपके स्नातकों के द्वारा चुने जाते हैं। सर सीताराम जो हैं ये विधान परिषद के पहले अध्यक्ष थे आपके सर सीताराम। अगला प्रश्न बताइए, औपचारिक रूप से गठित होने पर उत्तर प्रदेश मानवाधिकार आयोग के पहले अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? नौ नंबर का देखिए आपको यहाँ पर जवाब देना, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो नौ नंबर का आपका आंसर हो जाएगा न्यायमूर्ति एपी मिश्रा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे विकल्प आपका पहला ही आपका सही है। उत्तर प्रदेश राज्य में राज्य मानवाधिकार आयोग की जो स्थापना चार अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को हुई थी और यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा न्यायमूर्ति एपी मिश्रा को अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। उत्तर प्रदेश की विधान परिषद की वर्तमान संरचना के संबंध में इनमें से कौन सा कथन आपका सत्य नहीं है? कौन सा कथन आपका सत्य नहीं है? देखिए अभी हमने इसके पहले जस्ट कराया था, विधान परिषद में सौ सदस्य तो होते हैं लेकिन अभी जस्ट बताया था। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है सोलह सदस्य शिक्षकों द्वारा चुने जाते हैं, जबकि शिक्षकों द्वारा आपके आठ सदस्य चुने जाते हैं। सोलह नहीं, यहाँ पर आठ होना चाहिए था, है ना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी आपका सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, बाबरी मस्जिद राम जन्म स्थान के विनाश के बाद उत्तर प्रदेश सरकार को हटा दिया गया और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति जो शासन लगा था वो कौन से नंबर का लगा था? तो दोस्तों वो आपका लगा था सातवां राष्ट्रपति शासन था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, आजादी से पहले यूपी विधानसभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? देखिए यहाँ पर आपको बताना है आजादी से पहले यूपी विधानसभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? बारह नंबर का देखिए यहाँ पर जवाब आ चुका है।
बारह नंबर का जवाब यहाँ पे आ चुका है, कह रहे हैं रा-, राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन। देखिए ये आपके ये क्या पूछा गया है, उपाध्यक्ष पूछा गया, ध्यान दीजिएगा उपाध्यक्ष है, अध्यक्ष नहीं है। अगर अध्यक्ष पूछते तब आप लगाते राजश्री, लेकिन आंसर आपको लगाना पड़ेगा अ-, अब्दुल हकीम है, ये उपाध्यक्ष है, अध्यक्ष नहीं। अगर अध्यक्ष पूछते तब आपका विकल्प ए आपका सही हो जाता। तो चलिए अगला प्रश्न हमने आपको अध्यक्ष वाला दे दिया है ना। क्वेश्चन नंबर तेरह में आंसर आपका होगा राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन। तो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों में विशेष ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन में यहाँ पर मिस्टेक पॉइंट आपका बन सकता है, इसलिए विशेष ध्यान रखिएगा। आंसर आपका ए होगा। चलो अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश में प्रथम राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? अगर हम राष्ट्रपति शासन की बात करेंगे तो ये लागू हुआ था आपका 25 फरवरी 1968 को। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश विधान परिषद किस अधिनियम के द्वारा अस्तित्व में आई? तो ये आपकी जो आई थी उत्तर प्रदेश विधान परिषद भारत सरकार अधिनियम 1935, ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न है, यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में विधान परिषद और विधानसभा दोनों हैं। उत्तर प्रदेश विधान परिषद भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत स्थापित किया गया था, इसका गठन उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था। विधान परिषद की पहली बैठक 29 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को हुई थी। सभापति थे सर सीताराम थे और उपसभापति बेगम एजाज रसूल थे, ये भी आपको याद रखना। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के लोक सेवा आयोग के कृत्यों का विस्तार किसके द्वारा किया जा सकता है? तो ये किया जा सकता है, ऑप्शन बताइए 16 नंबर का क्या होगा। 16 नंबर का जवाब यहाँ पे आपका अगर उत्तर प्रदेश विधानमंडल है तो समझ जाइए बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 321 है लोक सेवा आयोगों के कृत्यों का विस्तार करने की शक्ति देता है। अगला प्रश्न है, और यहाँ पर देखिए बताना, एक कार्यवाहक राज्यपाल वह व्यक्ति होता है जो राज्यपाल की भूमिका में कार्य करता है। उत्तर प्रदेश में गणतंत्र के बाद अब तक कितने कार्यवाहक राज्यपालों की नियुक्ति की जा चुकी है? तो यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश में अगर हम बात करेंगे तो आपके दो ही हैं कार्यवाहक राज्यपाल, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर आपको लगाना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन कौन है, न्यायाधीश शशिकांत वर्मा और डॉक्टर अजीज कुरैशी, ये दो उत्तर प्रदेश के कार्यवाहक राज्यपाल हैं। इस प्रकार गणतंत्र भारत के इतिहास में उत्तर प्रदेश के दो राज्यपाल आपके कार्यवाहक हैं। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल आनंदीबेन पटेल किस राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री थी? यहाँ पर देखिए आपको कमेंट करना है, अठारह नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होगा। अठारह नंबर का देखिए यहाँ पर जवाब आ चुका है, कह रहे हैं गुजरात, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश में किसी भी समय विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? अगर हम विधानसभा की बात करेंगे तो उत्तर प्रदेश में ये है आपका राज्यपाल के पास है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी नंबर सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, संयुक्त प्रांत के अंतिम गवर्नर जनरल और उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल एक ही व्यक्ति थे, वो कौन थे? संयुक्त प्रांत के अंतिम गवर्नर जनरल और उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल एक ही व्यक्ति थे, वे कौन थे? तो वह आपके थे होरमासजी फिरोज शाह मोदी, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी नंबर सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, भारत के गणतंत्र बनने के बाद उत्तर प्रदेश का दूसरा राज्यपाल कौन था? देखिए गणतंत्र बनने के बाद पूछा गया है, तो ये आपके कौन थे दूसरे राज्यपाल? तो ये आपके थे कन्हैया लाल माणिक लाल मुंशी, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने कितनी बार उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया है? बाईस नंबर का देखिए यहाँ पर जवाब देना है, तो ये किया है दोस्तों चार बार। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा आपका चार बार। और इसी तरीके से आप देख सकते हैं चंद्रभानु गुप्ता और एनडी तिवारी ने भी चार बार मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया है, लेकिन यह आपका मायावती के बारे में पूछा जा रहा था तो चार बार उन्होंने भी किया है। और यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या होगा, बिल्कुल सही है। और ये एक ये भी याद रखिएगा, आजादी से पहले राज्य के पहले मुख्यमंत्री मोहम्मद अहमद सईद खान थे और आज़ादी के बाद राज्य के पहले मुख्यमंत्री गोले गो, गोविंद वल्लभ पंत थे। देखिए ये प्रश्न दो बार बनता है, एक आज़ादी के बाद वाला पूछेंगे तो गोविंद वल्लभ पंत लगाइएगा और आज़ादी से पहले का पूछेगा तो मोहम्मद अहमद सईद खान छत्री। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे? देखिए यहाँ पर बताना है कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे। यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, तो यहाँ आपके नित्यानंद जो स्वामी है ना, ये आपके नहीं रहे, बाकी सब रहे। नित्यानंद स्वामी उत्तराखंड के मुख्यमंत्री थे, याद रखिएगा, पहले मुख्यमंत्री कह सकते हैं। तो इसलिए आपका आंसर जो होगा यहाँ पे आपका सी नंबर होगा। अगला प्रश्न बताइए। हाँ यहाँ पर देख सकते हैं नौ नवंबर 2000 से लेकर 29 नवंबर अक्टूबर 2001 तक सेवा करने वाले राज्य के पहले मुख्यमंत्री थे आपके नित्यानंद स्वामी। अगला प्रश्न बताइए। यहाँ पर देखिए बताना उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जिन्होंने प्रधानमंत्री के पद को भी सुशोभित किया वे कौन थे? तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा, हाँ यहाँ पर देखिए चौधरी चरण सिंह और वीपी सिंह। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर आपका बिल्कुल सही आंसर है आपका। चौधरी चरण सिंह और वीपी सिंह दोनों ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के पदों पर कार्य किया। चौधरी चरण सिंह भारत के पाँचवें प्रधानमंत्री थे, वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके। वीपी सिंह भारत के सातवें नंबर के थे और वो भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आपके रह चुके। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का जन्म स्थान क्या है? तो देखिए यहाँ पर जन्म का नाम पूछा गया, जन्म का नाम क्या था? तो इनका नाम क्या था? इनका नाम था अजय कुमार बिष्ट। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। यहाँ पर देख सकते हैं योगी आदित्यनाथ जी का जन्म जो है पांच जून उन्नीस सौ बहत्तर को उत्तर प्रदेश, अब तो उत्तराखंड में हो गया है, पहले उत्तराखंड यूपी एक ही में था। पौड़ी गढ़वाल के पंचूर गांव में अजय सिंह बिष्ट के रूप में आपका हुआ था। यूपी के पूर्व सीएम कल्याण सिंह का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था? देखिए नियुक्त किया गया था उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में, तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ये आपका किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका डी नंबर बिल्कुल सही आंसर आपका होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने दो बार से अधिक बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया है? दो बार से अधिक, देखिए यहाँ पर दो बार से अधिक की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? दो बार से अधिक की बात करेंगे हाँ, यहाँ पे आपका आंसर जो विकल्प दिए गए इनके अकॉर्डिंग बात करेंगे, वैसे तो बहुत हैं, है ना, दो से अधिक बार भी किए हैं, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो चंद्रभानु गुप्ता क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। चंद्रभानु गुप्ता का जन्म 1902 में उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिला के अतरौली में हुआ था। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रूप में चार कार्यकाल दिए हैं। और यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा, एनडी तिवारी और मुलायम सिंह यादव ने भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में तीन बार कार्य किया है, तो ये भी आपका बन सकता है, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको चंद्रभानु गुप्ता ही आपको लगाना होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री थी? है ना, देखिए पहली अगर मुख्यमंत्री की बात करेंगे, महिला है मुख्यमंत्री, तो ये तो आपका आंसर सभी का सही होना चाहिए और बिल्कुल सही है। यहाँ पर 28 नंबर को सुचेता कृपलानी बिल्कुल सही है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? उनतीस नंबर का देखिए आपको जवाब देना है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो ये आपकी हुई थी अठारह में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश में अधीनस्थ न्यायपालिका को कितने भागों में बांटा गया है? उत्तर प्रदेश में अधीनस्थ जो न्यायपालिका है इसको कितने भागों में बांटा गया है? तो ये बांटा गया है आपका दो भागों में बांटा गया है, याद रखिएगा दो भाग हैं, कौन कौन से आप देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश में अधीनस्थ न्यायपालिका को दो भागों में बांटा गया है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ न्यायपालिका जो है आपका, एक उत्तर प्रदेश व्यवहार न्यायिक सेवा है, एक उत्तर प्रदेश उच्च न्यायिक सेवा है, दो प्रकार है, याद रखिएगा। और उत्तर प्रदेश व्यवहार न्यायिक सेवा में मुंसिफ और सिविल सिविल न्यायाधीश शामिल होते हैं और उत्तर प्रदेश उच्च न्यायिक सेवा में सिविल और सत्र न्यायाधीश शामिल होते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे दूसरा वाला सही था, चौथा विकल्प था दो। उत्तर प्रदेश के राजकीय पशु बारह सिंघा यानी जिसे आप दलदली हिरण कहते हैं कि आई यू सी एन संरक्षण स्थिति क्या है, हाँ ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर इकतीस का। क्वेश्चन नंबर देखिए इकतीस का देखिए जवाब देना है, यहाँ पे आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सुभेद, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। अगला प्रश्न बताइए, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के विभाजन से पहले उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या था? उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के विभाजन से पहले उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या था? बत्तीस नंबर का देखिए यहाँ पर कमेंट करना है, जवाब हमारे बीच आ चुका है। बत्तीस नंबर का यहाँ पर बताया जा रहा है ब्रह्म कमल, बिल्कुल सही है। जिनका भी जवाब दिया आ रहा है ना बिल्कुल सही आंसर दिए हैं। बत्तीस नंबर का कुछ लोग ए मार रहे हैं, ए नहीं होगा, ए पलास तो उत्तर प्रदेश का है, जब पहले एक ही था तब पूछे। ध्यान दीजिए क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया था। अगला प्रश्न बताइए, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के विभाजन से पहले ब्रह्म कमल था। अब ब्रह्म कमल का वैज्ञानिक नाम क्या है? सौसुरिया ओवलता है। ये उत्तराखंड का राजकीय पुष्प है। साल में एक बार चौदह हजार फीट से अधिक ऊंचाई पर खिलता है। यह हिमालयी क्षेत्र की वनस्पतियों का हिस्सा है। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश के राजकीय पक्षी सारस क्रेन का वैज्ञानिक नाम क्या है? उत्तर प्रदेश के जो राजकीय पक्षी है आपका सारस क्रेन, इसका वैज्ञानिक नाम बताना है क्या है? तो इसका वैज्ञानिक नाम याद रखिएगा ग्रस एंटीगोन। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर बिल्कुल सही आंसर आपका होगा।
तैंतीस नंबर का यहाँ पर जिनका भी जवाब सी आ रहा है ना, बिल्कुल सही आंसर दिए है। अगला प्रश्न बताइए। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यह बारह सिंघा जो है रूसवेर्स डुओसेली है ना, जो पहला ऑप्शन था आपका ये, ये देखिए इसके बारे में बता रहे हैं रूसरवर्स डुओसेली जो आपका है, ये बारह सिंघा या दलदली हिरण का वैज्ञानिक नाम है, ये उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है। बोस गौरुस क्या है, ये गौर या भारतीय बाइसन का वैज्ञानिक नाम है, ये गोवा का राजकीय पशु है। अब मोस्कस अगर क्राइसोगास्टर की बात करेंगे तो ये आपका इसका अल्पाइन कस्तूरी मृग का वैज्ञानिक नाम है, ये अल्पाइन कस्तूरी, ये उत्तराखंड का राजकीय पशु है, उत्तराखंड का है ये, ये कहाँ का है, ये गोवा का है और ये यूपी का है। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश की राजकीय मछली कौन सी है? देखिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश की राजकीय मछली की बात हो रही है, बताइए उत्तर प्रदेश की राजकीय मछली कौन सी है? और यहाँ पर देखिए चौंतीस नंबर का आंसर बताया जा रहा है, कह रहे हैं चौंतीस नंबर का आंसर बताइए, बताइए क्या होगा, कह रहे हैं सी नंबर होगा, चौंतीस का सी होगा कि बी होगा? हाँ चौंतीस नंबर का कह रहे हैं ए होगा, कतला। राजकीय मछली, उत्तर प्रदेश की राजकीय जो मछली है आपकी चीतल है, चीतल, ऑप्शन नंबर डी। काफी लोगों का आंसर गलत आया। चलिए अगला प्रश्न बताइए। यहाँ पर देखिए रिक्त स्थान है, लिखा हुआ है जिसे जंगल की ज्वाला के नाम से भी जाना जाता है, उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है। अब यहाँ से आपको हिंट मिल गया, उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है, उसको हम जंगल की ज्वाला के नाम से जानते हैं। तो उत्तर प्रदेश का अगर राजकीय पुष्प पता है तो भाई उसका आंसर होगा। और उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है? पलाश है। हाँ बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो ये आपके थे गोविंद वल्लभ पंत थे, ऑप्शन नंबर बी होगा। उत्तर प्रदेश में नगर निगम की कुल संख्या कितनी है? अगर हम नगर निगम की बात करेंगे तो नगर निगम की जो संख्या है आपकी सैंतीस नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होगा? आपके सत्रह नगर निगम है। अगला प्रश्न बताइए, रूमी दरवाजा उत्तर प्रदेश के किस शहर में है? यहां पर देखिए आपको जवाब देना है, रूमी जो दरवाजा है उत्तर प्रदेश के किस शहर में है, है ना। अड़तीस नंबर का देखिए यहाँ पर आपका जवाब देना है तो कह रहे हैं लखनऊ है। उत्तर प्रदेश की राजधानी कह रहे हैं लखनऊ में। देख ले रहे हैं लखनऊ किसका किसका जवाब आ रहा है, सभी का लगभग आ रहा है लखनऊ लखनऊ लखनऊ, है ना, बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश को चार छोटे प्रदेशों में बांटने का जो प्रस्ताव है उत्तर प्रदेश विधानसभा में कब पारित हुआ था? चार छोटे प्रदेशों में बांटने का जो प्रस्ताव है ये कब पारित हुआ था? तो ये आपका हुआ था, ये आपका हुआ था 21 नवंबर 2011 को। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर आपका बी नंबर आपका सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? देखिए यहाँ पर आपको बताना है इनमें से कौन सा एक सही नहीं है। लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश में कुछ नगरों ने नगर निगम की हैसियत प्राप्त कर ली है। नगरों को एक निगम की हैसियत राजनीतिक कारणों पर दी जाती है। कुछ सिद्धांत हैं जिनके आधार पर नगर निगम का सृजन किया जाता है। उत्तर प्रदेश में नगर निगमों के लिए एक अलग कानून है। देखिए नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायत आपने सुना ही होगा।
है ना, इनके लिए क्राइटेरिया होती है कितनी पॉपुलेशन होनी चाहिए। अगर तीन से पाँच लाख के बीच में है तो आपका ये नगर पालिका रहता है। नगर निगम पाँच लाख से ऊपर होना चाहिए, पाँच लाख तो मिनिमम होता ही है, इससे ऊपर होना चाहिए। और तीस हज़ार से लेकर अगर एक लाख के बीच है तो नगर पंचायत में काम चल जाता है। तो इसलिए आपको बताना है कि नगर निगम में आपको बताना है आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए। तो नगर निगम में जो ऑप्शन होगा, नगर निगम यहाँ पर ऑप्शन क्या होगा, बी नंबर, क्या बात है, बिल्कुल सही आंसर दिया गया। आप नगरों के एक नियम की हैसियत राजनीति नहीं, देखिए ये सब है बिल्कुल option number A C D ये सही थे, बी नंबर गलत आपका था। उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? यहाँ पर देखिए 41 का आपको कमेंट करना है, राइट आंसर देना है क्या होगा। और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ये आपका 24 जनवरी को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला प्रश्न बताइए, भारत के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का जन्म स्थान कहाँ पर है? देखिए यहाँ पर आपके भारत के जो पूर्व राष्ट्रपति आपके हैं रामनाथ कोविंद, इनका जन्म स्थान बताना है कहाँ पर है, तो कह रहे हैं कानपुर में है, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी होगा। हाँ बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न बताइए, इलाहाबाद यानी प्रयागराज में अठारह सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? अब तो इसका नाम प्रयागराज हो गया है, तो बताइए इसका नेतृत्व किसने किया था? तैंतालीस नंबर का जवाब देना है, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? हाँ यहाँ पर देखिए आंसर आ चुका है, बिल्कुल सही आंसर दिया गया, लियाकत अली, बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश राज्य में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया? उत्तर प्रदेश राज्य में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया? चवालीस नंबर का आंसर यहाँ पर क्या होगा? हाँ यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर दिया गया उन्नीस सौ नवासी में, बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। ब्रिटिश शासन के दौरान उत्तर प्रदेश में भूमि पंजीकरण किस अधिकारी द्वारा किया जाता था? चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देना है, ब्रिटिश शासन के दौरान उत्तर प्रदेश में भूमि पंजीकरण किस अधिकारी के द्वारा किया जाता था? यहाँ पे राइट राइट आंसर कह रहे हैं लेखपाल, बिल्कुल सही है, लेखपाल कहाँ लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, है ना। पैंतालीस नंबर का सी बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों सहित कितने प्रमुख मंडल हैं? देखिए जिले तो आपके पचहत्तर हैं, लेकिन आपको मंडल बताना है, मंडल बताना है कितने हैं। छियालीस नंबर का देखिए कमेंट करना है, राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो यहाँ पर अठारह मंडल है ना, बिल्कुल सही बात है। अगला प्रश्न बताइए, चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहाँ पर शहीद हुए थे? देखिए चंद्रशेखर आजाद की बात हो रही है, यहाँ पर मुठभेड़ में कहाँ पर शहीद हुए थे? अड़तालीस नंबर का, सैंतालीस नंबर कह रहे हैं बी नंबर होगा, इलाहाबाद, यानी अब इसका नाम प्रयागराज हो गया है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। विख्यात भारत मंदिर कहाँ पर स्थित है? विख्यात जो है भारत माता मंदिर कहाँ पर स्थित है? हाँ बिल्कुल सही बात है, सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस बिल्कुल सही। यहाँ पर बताइए ये कहाँ पर है विख्यात भारत माता मंदिर?
अड़तालीस कुछ लोग इलाहाबाद लगा रहे हैं, कुछ लोग वाराणसी बता रहे हैं और काफ़ी लोग आंसर अलग अलग आ रहे हैं अड़तालीस का। अड़तालीस का आपका यहाँ पर होगा वाराणसी, ऑप्शन नंबर बी है, है ना। जिनका बी आ रहा है ना, बिल्कुल सही आंसर दिया, हाँ बी होगा, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, उत्तर प्रदेश का जो गुरु पूर्णिमा पर्व है ये समर्पित है कौन से ऋषि को समर्पित है? उनचास नंबर का देखिए आपको जवाब देना है। गुरु पूर्णिमा का जो पर्व है ये कौन से ऋषि को समर्पित है? उन्होंने महाभारत की रचना की है, महाभारत। अब समझ जाइए आंसर क्या हो सकता है। वेद व्यास, हाँ बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए होगा। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना जो है किस वर्ष हुई थी? तो यहाँ पे आंसर बताइए क्या होगा। चलिए पचास नंबर का आंसर कह रहे हैं उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी, बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर डी। देखिए पचास नंबर का जिनका भी आंसर आ रहा है ना, डी नंबर बिल्कुल सही आंसर है, तो पचास नंबर का डी होगा। तो चलिए इस तरीके से आपके जो टॉप फिफ्टी प्रश्न थे कंप्लीट हो चुके हैं, जो इंपॉर्टेंट प्रश्न थे, और उम्मीद है सेशन अच्छा लगा होगा। वीडियो को सभी लोग लाइक शेयर।